बेशमी जुल्पों की खुश्पू, शबनमी होतों का जदू, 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 मस्त नजर के जल्वे अर्सू बेशमी जल्पों की खुश्बू, शबनमी होटों का जादू, जादू, खुश्बू, खुश्बू, जादू, मस्त नजर के जल्वे हर सूदू जैसा के अपनी पिछली वीडियो में से एक वीडियो में हमने अलताफ राजा के वो गारे दिखाए और सुनवाए थे जो अलताफ राजा ने पाकिस्तानी फिल्मों से कॉपी करके अपने अलबम्ज में शामिल किये थे अगर आप लोगों में से किसी ने वो वीडियो मिस कर दी है तो डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक्स पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते है अलताफ राजा के कौपीड गानों के सिल्सिले को आगे बढ़ाते हुए आज की वीडियो में मज़ीद कुछ सुपर हिट गानों का बेड़ा गर्क कैसे हुआ ये देखेंगे पहला गाना अबरारुलहक्का है जो के 1999 में रिलीज हुआ था और अलबम का नाम बैजा साइकल ते था इस गाने को एक साल बाद पाकिस्तानी फिल्म में भी शामिल किया गया था जो के 2000 में रिलीज हुई थी अबरारुलहक्क के इस मशूर गाने को अलताफ राजा ने दो साल बाद 2001 में कॉपी करके अपने प्राइविट आलबम में शामिल किया जिसकी शायरी अलताफ राजा और वैशनव देवा ने की थी दूसरा गाना पाकिस्तानी फिल्म से है जिसे पहले अलताफ राजा ने और बाद में अनु मलिक ने भी कॉपी किया था नाशाद साहब का म्यूजिक तस्लीम फाजली की शायरी पर मबनी पाकिस्तानी गाना जिसे तस्वर खानम ने गाया था और फिल्म 1974 में रिलीज हुई थी इस गाने को अलताफ राजा ने अपने प्राइविट अल्बम के लिए कॉपी किया जो के 2003 में रिलीज हुआ था अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम तुम्हें पाकर रमाने भर से रिश्टा तो डेंगे हम अलताफ राजा के बाद इस पाकिस्तानी गाने को अनुमलिक ने भी 2004 में फिल्म जहर के लिए कॉपी किया था तीसरे गाने की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकॉन फॉर आल नोटिफिकेशन्स प्रेस कर दें तीसरे गाना पाकिस्तानी फिल्म से है जिसे वाजस बेग ने गाया था और फिल्म 2000 में रिलीज हुई थी वेल अगर इमानदारी की बात की जाए तो ये पाकिस्तानी गाना खुद भी कौपीड था मगर जाहिर है अलताफ राजा ने इस काने को पाकिस्तानी काने के एक साल बाद अपने प्राविट अल्बम में कौपी करके शामिल किया वीडियो के आखरी गाने की तरफ बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा साथ ही कौमेंट करके फ्रेंडली सजेशन्स जरूर दीजिएगा हमारी आज की वीडियो का आखरी गाना पाकिस्तानी फिल्म से है जो के 2000 में रिलीज हुई थी सिंगर साइम जहां और गाने की पिक्चराइजेशन अधाकारा रूप पर हुई थी इस पाकिस्तानी गाने को भी अलताफ राजा ने तीन साल बाद अपने प्राइवेट अलबम के लिए कौपी किया था उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी बहुत जल्द हाजर होगे हम अपनी अगली वीडियो के साथ पिल देन टेक कियर बाई बाई झाल